नमस्कार। प्रादेशिक समाचार दर्शन के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको प्रदेश भर में पिछले दिनों हुए महत्वपूर्ण आयोजनों की जानकारी देते हैं। आइए इस अंक की शुरुआत करते हैं। प्रदेश में चल रहे नगरीय निकाय चुनावों के तहत सीहोर जिले में भी नगरीय निकाय चुनावों की रंगत अब दिखने लगी है। सभी प्रत्याशी अपने अपने पक्ष में घर घर जाकर मतदाताओं से सीधा संपर्क कर अपने लिए वोट की मांग करते दिख रहे हैं। ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सीहोर संवाददाता।
सीहोर जिले की दो नगर पालिका परिषद और सात नगर पंचायतों को मिलाकर इस बार कुल नौ नगरीय निकायों में चुनाव होने हैं। इन निकायों के कुल एक सौ अट्ठावन वार्डों में कुल आठ सौ छियासी दावेदारों में से दो सौ अड़सठ उम्मीदवारों ने अपने अपने नामांकन फॉर्म वापस लेने के बाद अब कुल पाँच सौ चौहत्तर प्रत्याशी ही मैदान में हैं। एक तरफ जहाँ नगरीय निकाय चुनाव के लिए प्रशासन तैयारी कर रहा है, वहीं जिले की शाहगंज नगर पंचायत के सभी पंद्रह वार्डों में आपसी सहमति से पार्षदों ने निर्विरोध निर्वाचित होकर एक अनूठी मिसाल कायम की है। सीएम की घोषणा के अनुरूप अब ये देश और प्रदेश की पहली समरसता नगर पंचायत बन गई है। इससे यहाँ होने वाले निकाय चुनाव पर प्रशासन का लाखों रुपए का खर्च तो बचा ही है, साथ ही प्रचार के दौरान होने वाले बैर बुराई से भी नगर मुक्त रहा है। सीहोर नगर पालिका में वार्ड पंद्रह के प्रत्याशी भी निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। साथ ही नरसुल्लागंज में वार्ड क्रमांक छह और चौदह के प्रत्याशी भी निर्विरोध निर्वाचित हुए हैं। जिले में कुल दो चरणों में मतदान होना है। पहले चरण में छह जुलाई को सीहोर नगर पालिका परिषद के लिए मतदान होगा। दूसरे चरण में तेरह जुलाई को नगर पालिका आष्टा, नगर पंचायत जावर, नगर पंचायत कोठरी, नगर पंचायत इछावर, नगर पंचायत नरसुल्लागंज, नगर पंचायत रेटी और नगर पंचायत बुधनी के लिए मतदान होगा। पहले चरण की मतगणना सत्रह जुलाई को होगी। नगरीय निकाय के चुनावों में जिले के सभी नौ नगरीय निकायों में से कुल एक लाख चौरानवे हजार पाँच सौ चौबीस मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग करेंगे। इनमें से निन्यानवे हजार तीन सौ छियालीस पुरुष, पंचानवे हजार एक सौ सड़सठ महिला तथा ग्यारह अन्य मतदाता मतदान शामिल में हैं। सीहोर नगर पालिका परिषद में कुल तिरासी हजार छह सौ बत्तीस मतदाताओं में से बयालीस हजार पाँच सौ उनहत्तर पुरुष, इकतालीस हजार सत्तावन महिला तथा छह अन्य मतदाता मतदान में शामिल हैं। आष्टा नगर परिषद में कुल उनचालीस हजार चार सौ तैंतीस मतदाताओं में से बीस हजार तिरतालीस पुरुष, उन्नीस हजार तीन सौ सत्तासी महिला तथा तीन अन्य मत, मतदाता मतदान शामिल हैं। इसी प्रकार बुधनी नगर पंचायत में कुल बारह हजार चार सौ तेरह मतदाताओं में से छह हजार तीन सौ अट्ठासी पुरुष तथा छह हजार पच्चीस महिला रेटी नगर पंचायत में कुल आठ हज़ार तीन सौ बहत्तर मतदाताओं में से चार हज़ार तीन सौ सोलह पुरुष तथा चार हज़ार छप्पन महिला। शाहगंज नगर पंचायत निर्विरोध निर्वाचित हुई, इस कारण यह चुनाव नहीं होंगे। नरसुल्लागंज नगर पंचायत में कुल सत्रह हज़ार सात सौ सात मतदाताओं में से नौ हज़ार इकतीस पुरुष, आठ हज़ार छः सौ पचहत्तर महिला तथा एक अन्य। जावर नगर पंचायत में कुल पाँच हज़ार आठ सौ बावन मतदाताओं में से तीन हज़ार तीन पुरुष तथा दो हज़ार आठ सौ उनपचास महिला। कोटरी नगर पंचायत में से कुल सात हज़ार पाँच सौ पचपन मतदाताओं में से तीन हज़ार नौ सौ पचपन पुरुष तथा तीन हज़ार छः सौ महिला। इछावा नगर पंचायत में कुल बारह हज़ार छब्बीस मतदाताओं में से छः हज़ार चौरासी पुरुष तथा पाँच हज़ार नौ सौ बयालीस महिला मतदाता अपने मताधिकार का उपयोग करेंगे। शाहगंज नगर पंचायत के सभी पंद्रह वार्ड निर्विरोध निर्वाचित होने की जानकारी जिला निर्वाचन अधिकारी और कलेक्टर चंद्रमोहन ठाकुर ने देते हुए बताया कि
शाहगंज नगर पाल नगर परिषद है जिसमें पंद्रह वार्ड है। आज नाम वापसी के आखिरी समय तीन बजे तक पंद्रह वार्डों में नाम निर्देशन की समीक्षा और नाम वापसी के उपरांत स्थिति ऐसी बनी है कि पंद्रह के पंद्रह वार्डों में मात्र एक अभ्यर्थी शेष रह गया और सभी पंद्रह वार्ड निर्विरोध रूप से निर्वाचित हो गए हैं और शाहगंज नगर परिषद में किसी भी वार्ड में निर्वाचन की आवश्यकता नहीं पड़ रही। मेरी जानकारी में ऐसा पहली बार है और ऐसा संभव है कि हो सकता है प्रदेश में यह पहली नगर परिषद ऐसी हो जहां पूरी तरह से निर्विरोध निर्वाचन के माध्यम से नगर परिषद का गठन हुआ। अभी भी नाम वापसी के बाद हमारे पास जानकारी आ रही है, हो सकता है कि कुछ एकाध नगर पालिकाओं में एक दो वार्ड ऐसे हैं जो निर्विरोध हो रहे हैं, लेकिन पूरी पूरी नगर परिषद और कहीं निर्विरोध नहीं हुई है।
सीहोर से प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए प्रदीप सिंह चौहान।
सतना जिले में त्रिस्तरीय पंचायती और नगरीय निकाय चुनाव को निष्पक्ष और शांतिपूर्ण तरीके और सुरक्षा के साथ संपन्न कराने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा जारी दिशा निर्देशों का पालन जिला प्रशासन द्वारा कराया जा रहा है। अधिक जानकारी हमारे संवाददाता से।
इसी क्रम में चुनाव में ड्यूटी में लगाए गए मतदान कर्मियों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए कोविड वैक्सीन के बूस्टर डोज लगाए जा रहे हैं। जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर चरण सिंह ने बताया कि शहर के मुख्य स्वास्थ्य केंद्रों और ब्लॉकों में भी सत्र लगाकर मतदान कर्मियों को कोविड वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए बूस्टर डोज लगाए जा रहे हैं, ताकि किसी भी प्रकार से मतदान कर्मियों के स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव न पड़े। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए सतना से मैं लाल बहादुर तिवारी।
पन्ना, जो बेशकीमती हीरो के लिए मशहूर है, एक बार फिर चर्चा में है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ एक मजदूर को पिछले दिनों तीन दशमलव एक पाँच कैरेट का हीरा मिला। विस्तार से जानकारी दे रहे हैं हमारे पन्ना संवाददाता।
हीरे उगलती पन्ना की धरा, लखपति बनते मजदूर। जी हाँ, यह कहानी है पन्ना की। हीरा पन्ना को देश दुनिया में जाना जाता है। यहाँ की धरा पल भर में किसी को भी रंग से राजा बना देती है। हाल ही में कुछ ऐसी ही कहानी मजदूर सुरेंद्र पाल लोधी की है, जिसे चार दिन पहले ही खदान से तीन दशमलव पंद्रह कैरेट का बेशकीमती चमचमाता हुआ हीरा प्राप्त हुआ था। इस हीरे की कीमत लाखों में आंकी जा रही है। मजदूरी करने वाला यह युवक अब रातों रात लखपति बन गया है। पन्ना के कृष्णा कल्याणपुर की खदान से प्राप्त इस हीरे को मजदूर सुरेंद्र ने हीरा कार्यालय पन्ना में जमा करा दिया है, जिसे अगली नीलामी में बोली के लिए रखा जाएगा। बोली में जो राशि प्राप्त होगी उसमें से 12 परसेंट रॉयल्टी काटकर हीरा कार्यालय द्वारा शेष राशि सुरेंद्र पाल लोधी को दे दी जाएगी, जिससे वह लखपति बन जाएगा और अपने सपनों को साकार कर सकेगा।
खुशी तो बहुत ज़्यादा है और कीमत पता नहीं है, कीमत तो आप ही बताएँगे, लेकिन हीरा में पट्टी मिला है। अब ये तीन कैरेट पंद्रह सेंट साहब बता रहे हैं। मेहनत नौ दस महीना हो गए सर। हम पहले बाहर रहते थे, बाहर से आके हमने सोचा कि हम भी किस्मत आजमा लेते हैं, महीना दो महीना मिलेगा तो मिलेगा, नहीं फिर अपना प्रदेश चले जाएँगे। तो अब इधर आ गए तो हमें लालच बढ़ गई एक दूसरे को देखने से, तो हमने धीरे धीरे नौ दस महीने बढ़ा दिया। बड़े मुश्किल से मिला, हमने बहुत मेहनत किया, पत्थर तोड़ तोड़ के सुरंग गलवा गलवा के मतलब चौबीस पच्चीस फीट तक ले गए।
Pradeshik Samachar Darshan के लिए पन्ना से मैं दिलीप शर्मा दीपक।
रतलाम में मानसून का इंतजार इस बार थोड़ा लंबा हो रहा है, लेकिन मौसम विभाग के अनुसार मानसून सामान्य और अच्छा रहेगा। ऐसे में किसानों की तैयारी पूरी है। ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गई हैं हमारी रतलाम संवाददाता।
कृषि विभाग के अनुसार इस बार रतलाम जिले में कृषि खरीफ फसलों का रकबा लगभग तीन लाख दस हजार हेक्टेयर होगा, जिसमें सर्वाधिक रकबा दो लाख छह हजार हेक्टेयर पर सोयाबीन की फसल बोई जाएगी। इसके अलावा मक्के का रकबा लगभग चौबीस हजार हेक्टेयर, उड़द का लगभग पाँच हजार हेक्टेयर और कपास का लगभग दो हजार हेक्टेयर होगा। कृषि विभाग ने सभी किसानों को सलाह भी दी है कि जल्द ही मानसून आ सकता है। ऐसे में जो लोग घरू बीज का इस्तेमाल करना चाहते हैं वो उनकी साफ सफाई शुरू कर दें। चार इंच बारिश होते ही रतलाम में खेतों में बोवनी शुरू हो जाएगी। लगभग एक इंच बारिश हो चुकी है और अब किसान पूरी तरह से खेती की तैयारी में जुट गए हैं। उल्लेखनीय है कि कृषि फसलों के अलावा रतलाम में बागवानी फसलों का भी अच्छा रकबा है और वर्तमान में जैविक खेती के प्रति भी किसानों की पसंद बढ़ी है। लगभग 3000 हेक्टेयर पर केवल जैविक खेती हो रही है, जिसका रकबा इस बार और बढ़ सकता है। किसानों के अनुसार वर्तमान में गिलकी, तुरई, लौकी, भिंडी, बैंगन, टमाटर और फलों में अमरूद, संतरा, स्ट्रॉबेरी, अंगूर और फूलों में गुलाब और मोगरा बोने की तैयारी हो रही है। और अगर मानसून अच्छा रहता है तो इन सभी का उत्पादन भी अच्छा होने की उम्मीद किसानों को सकारात्मक कर रही है। समाचार दर्शन के लिए रतलाम से मैं अदिति मिश्रा।
रायसेन जिले में पिछले कुछ सालों में धान की खेती के प्रति किसानों का रुझान बढ़ा है। विस्तार से इसी खबर पर जानकारी दे रहे हैं हमारे संवाददाता।
जिले में लगातार जहाँ धान का रकबा बढ़ रहा है, वहीं इस साल भी जिले में कृषि विभाग ने धान की बोवनी का लक्ष्य दो लाख पचास हजार हेक्टेयर निर्धारित किया है, जो पिछले साल के लक्ष्य से एक लाख पचास हजार हेक्टेयर अधिक है। गुजरे वर्ष में भी किसानों ने दो लाख अड़तालीस हजार पचास हेक्टेयर रकबे में धान की बोवनी की थी, जबकि कृषि विभाग ने कम लक्ष्य निर्धारित किया था। जिले में इस साल किसानों ने गर्मी के मौसम में मूंग की फसल के प्रति भी काफी रुचि दिखाई है। जिले में किसान अब साल भर में तीन फसल ले रहे हैं, जिनमें रबी, खरीफ के अलावा गर्मियों में मूंग की फसल लगा रहे हैं। खरीफ सीजन में भी किसान मूंग की फसल ले रहे हैं। प्रादेशिक समाचार दर्शन के लिए रायसेन से मैं दीपक काकर।
राजगढ़ में झमाझम बारिश होने के साथ ही कई किसानों ने बोनी शुरू कर दी है। अधिक जानकारी के लिए जुड़ गए हैं हमारे राजगढ़ संवाददाता।
राजगढ़ जिले में अलग अलग क्षेत्रों में लगातार रुक रुक कर जोरदार वर्षा हुई है। अधिक वर्षा होने के कारण किसानों ने अब बोनी शुरू कर दी है। माना जा रहा है कि जल्द ही सुठालिया क्षेत्र में बोनी पूरी हो जाएगी। उल्लेखनीय है कि जिले के सुठालिया क्षेत्र में गुरुवार को जोरदार वर्षा हुई। इस क्षेत्र में के कई गाँवों में अच्छी वर्षा होने के कारण अब किसानों ने बुधवार से बोनी शुरू कर दी है। पानी खुलने के साथ ही किसान अब बोनी कार्य में जुट गए हैं। जिन किसानों के खेत तैयार नहीं हैं, उन किसानों के द्वारा अब अपने खेत को बोनी के लिए तैयार किया जा रहा है। जिले के अन्य हिस्सों में अभी पर्याप्त वर्षा नहीं हुई है। इनमें प्रमुख रूप से ब्यावरा क्षेत्र, राजगढ़, खिलचीपुर, जीरापुर सहित कई ऐसे हिस्से हैं जहां अभी वर्षा नहीं हुई है, जिसके कारण इन क्षेत्रों में फिलहाल बोनी का कार्य शुरू होने की संभावना नज़र नहीं आ रही है। हालाँकि 25 जून के बाद कभी भी वर्षा हो सकती है। किसान द्वारा इस क्षेत्र में भी बोनी के लिए इंतजार किया जा रहा है। किसानों का मानना है कि अच्छी वर्षा होने के बाद ही बोनी का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। समाचार दर्शन के लिए कमल खस, राजगढ़।
प्रादेशिक समाचार दर्शन के इस अंक में फिलहाल इतना ही। अगले सोमवार फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार। आलेख और वाचन स्वर संयुक्ता बनर्जी, प्रस्तुति प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल।